C++ programming के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Tribonacci Series प्रिंट कराएंगे C++ में ClassandObject का यूज़ करके। तो सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि Tribonacci Series क्या होता है। तो मैं कमेंट में यहाँ पे लिख रहा हूँ, अगर हम नंबर ऑफ टर्म में वैल्यू इनपुट करते हैं सिक्स, तो नंबर ऑफ टर्म सिक्स के लिए सीरीज़ क्या प्रिंट होगी। सबसे पहले आपको ज़ीरो लिखना है, उसके बाद वन लिखना है और टू लिखना है। ये जो तीन नंबर्स है ये स्टार्टिंग पॉइंट होते हैं Tribonacci Series के, आपको लिखनी होगी इन तीन नंबर्स को। अब आपको आगे की सीरीज़ के लिए क्या करना है, इन तीनों को ऐड करना है। तो जब हम ऐड करेंगे तो क्या वैल्यू आएगा, थ्री। उसके बाद अब आप लास्ट के थ्री नंबर्स को सिर्फ ऐड करते रहिए, तो अभी ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारा सिक्स। फिर से आप लास्ट के थ्री नंबर्स को ऐड करिए, टू थ्री और सिक्स को जब हम ऐड करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, इलेवन। तो आप देख सकते हैं हमने क्या इनपुट करा था नंबर ऑफ टर्म में सिक्स, तो सिक्स के लिए ये सीरीज प्रिंट हुआ है zero one two three six eleven. अगर आप और भी आगे प्रिंट कराना चाहते हैं तो फिर से आप लास्ट के थ्री नंबर्स को ऐड करिए, यानी लास्ट का थ्री नंबर क्या, इलेवन सिक्स और थ्री। इन तीनों को जब आप ऐड करेंगे तो आगे की सीरीज इसी तरह से प्रिंट होगी। तो चलिए प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। तो प्रोग्राम में हेडर फाइल, क्लास और मेन फंक्शन, ये तीनों चीज़ को आपको लिखना पड़ेगा। ये सिंटैक्स का पार्ट होता है। अगर आप C++ में क्लास के थ्रू एक छोटा सा भी प्रोग्राम बनाते हैं तो आपको इतना लिखना होगा। तो अभी हमने प्रोग्राम में क्या करा है, सबसे पहले क्लास कीवर्ड लिखा है। क्लास को डिक्लेयर करने के लिए हम इसे लिखते हैं। उसके बाद हमें क्लास का एक नेम लेना होता है, तो मैं ले लेता हूँ ए। यहाँ पे आप कुछ भी नेम ले सकते हैं, क्लास का नेम बस क्लास के आइडेंटिफिकेशन के लिए होता है। अब हम क्या करेंगे, क्लास के प्राइवेट पार्ट में जाएंगे और यहाँ पे मैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डेटा मेंबर बनाऊंगा। तो सबसे पहले मुझे नंबर ऑफ टर्म इनपुट कराना है एक इंटीजर वैल्यू, तो मैं उसके लिए इंट एन नाम का एक डेटा मेंबर बनाया हूँ। इसी में मैं यूज़र से नंबर ऑफ टर्म के लिए एक नंबर इनपुट करूँगा, तो वहाँ तक का Tribonacci Series प्रिंट होगा। सेमी कॉलन से क्लोज करते हैं। आगे जो भी डेटा मेंबर हमें चाहिए होगा प्रोग्राम में वो हम डिक्लेयर करेंगे। अब हम यहाँ पे मेंबर फंक्शन बनाएंगे, तो उसके लिए मैं पब्लिक एक्सेस स्पेसिफायर यहाँ पे लिख रहा हूँ, क्योंकि अगर मेंबर फंक्शन पब्लिक नहीं होगा तो हम ऑब्जेक्ट से उसे कॉल नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे वॉइड ट्रिबो नाम का मैं एक मेंबर फंक्शन बना रहा हूँ। इसमें मैं क्या करूँगा, इस ट्रिबो मेंबर फंक्शन में यूज़र से नंबर भी इनपुट कराऊंगा, लॉजिक भी इंप्लीमेंट करूंगा और यहीं पे क्या करेंगे, सीरीज़ को प्रिंट भी करेंगे। तो सबसे पहले यूज़र को एक वैल्यू इनपुट कराते हैं। तो मैं सी आउट में लिख रहा हूँ, यहाँ पे डबल कोट्स में एंटर नंबर ऑफ टर्म।
यानी कितने टर्म तक आप सीरीज़ को प्रिंट कराना चाहते हैं, ये मैसेज का काम बस उतना ही है। सी इन से हम नंबर को इनपुट कर लेते हैं। तो मैंने एन को इनपुट कर लिया। अब जब मैंने आपको स्टार्टिंग में Tribonacci Series बताया था कि प्रिंट कैसी होती है, तो मैंने तीन नंबर्स पहले ही ले लिए थे, ज़ीरो वन टू। तो अभी इन तीन नंबर्स को हमें यहाँ पे पहले ही लेना होगा, तो हमें तीन डेटा मेंबर बनाना होगा उसके लिए। तो मैं एक डेटा मेंबर बना रहा हूँ ए, उसमें मैं वैल्यू सेट कर रहा हूँ ज़ीरो। और मैं एक बी नाम का डेटा मेंबर बना रहा हूँ, उसमें मैं वैल्यू सेट कर रहा हूँ वन। और सी नाम का एक डेटा मेंबर हम बना रहे हैं, इसमें मैंने वैल्यू सेट करा टू। ये तीन डिफ़ॉल्ट वैल्यू है जो स्टार्टिंग पॉइंट होती है Tribonacci Series की, क्योंकि Tribonacci Series प्रिंट कराने के लिए आपको क्या करना होता है, लास्ट के थ्री नंबर्स को ऐड करना होता है। तो अगर आपके पास थ्री नंबर होगा स्टार्टिंग में तभी तो आप ऐड करके आगे सीरीज प्रिंट करेंगे। तो इन तीनों डेटा मेंबर्स को हमें क्लास के प्राइवेट पार्ट में डिक्लेयर करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ए कॉमा बी कॉमा सी। मैंने यहाँ पे तीनों में वैल्यू सेट इसलिए नहीं करा प्राइवेट सेक्शन में, क्योंकि क्लास एक लॉजिकल पार्ट होता है, कंपाइलर क्लास के लिए मेमोरी इशू नहीं करता। क्योंकि अगर हम यहाँ पे वैल्यू इनिशियलाइज कराएंगे, अगर सी में मैं टू लिख देता हूँ तो ये टू स्टोर होने के लिए टू बाइट्स का मेमोरी मांगेगा क्लास से, जबकि क्लास एक ब्लूप्रिंट होता है जिसके लिए कोई मेमोरी नहीं बनता। तो इसे हमने मेंबर फंक्शन में लिखा है, क्योंकि मेंबर फंक्शन क्या होता है, कॉलिंग के बाद एग्जीक्यूट होता है, तो उसको जितना भी मेमोरी चाहिए होगा कॉलिंग के टाइम पे कंपाइलर उसे इशू करा देगा। तो ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, बस लॉजिक को इम्प्लीमेंट करेंगे। सबसे पहले मैं एक लूप यूज़ कर रहा हूँ, फॉर लूप। आप चाहें तो यहाँ पे वाइल लूप या फिर do while loop का भी यूज़ कर सकते हैं। तो फॉर लूप में एक लूप वेरिएबल मैं बना रहा हूँ इंट आई। आई की वैल्यू को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ वन से और इसे हमें चलाना है लेस देन इक्वल एन तक, यानी जो भी वैल्यू हम एन में इनपुट करेंगे फॉर लूप वहीं तक एग्जीक्यूट होगा और वहीं तक हमारा सीरीज प्रिंट होगा। तो आई की वैल्यू को इंक्रीज कर देते हैं, तभी तो वन से एन तक हम आ पाएंगे, लूप एग्जीक्यूट होगा। तो अब इस लूप के अंदर क्या करना है हमें, सिंपली हमें सबसे पहला डिजिट क्या है Tribonacci Series का, ज़ीरो। तो ज़ीरो अभी हमारा ए में है, तो हमें यहाँ पे ए को प्रिंट करना होगा। तो मैंने सी आउट में क्या करा, ए को प्रिंट करा दिया। तो यहाँ पे मैं स्पेस के लिए एंडस का यूज़ कर रहा हूँ। ये क्या करेगा, एक नंबर प्रिंट होगा, उसके बाद एंड में एक स्पेस जनरेट करेगा। ए प्रिंट हो चुका है, यानी ज़ीरो प्रिंट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें ए बी सी तीनों को क्या करना है, ऐड करना है। तो मैंने A plus B plus C यहाँ पे लिखा और इसे मैं एक स्टोर करा देता हूँ एक वेरिएबल डी में। तो डी नाम के वेरिएबल को अभी मैंने डिक्लेयर नहीं करा है तो एरर आएगा, तो इसे मैं यहाँ पे डिक्लेयर कर लेता हूँ। आप चाहें तो डेटा मेंबर को मेंबर फंक्शन के अंदर भी डिक्लेयर कर सकते हैं, पर मैंने प्राइवेट पार्ट में ही लिखा क्योंकि सारे डेटा मेंबर्स हमारे वहीं पे हैं। ऐड करने के बाद हमें क्या करना होगा, जो भी वैल्यू हमारा बी में है उसे हमें स्टोर कराना होगा ए में।
उसके बाद जो भी वैल्यू सी नाम के वेरिएबल में है उसे स्टोर कराना होगा बी में। इसी तरह से जो भी वैल्यू हमारा डी नाम के वेरिएबल में है, एडिशन वाला फाइनल वैल्यू, उसे स्टोर कराना होगा सी में। तो ये लॉजिक काम कैसे कर रहा है मैं आपको ड्राई रन करके समझाऊंगा कि ये काम कैसे कर रहा है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। तो ये हमारा कोडिंग कंप्लीट हो चुका है। अब हम मेन फंक्शन में चलते हैं और इस क्लास को ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मैं क्लास का नेम लिख रहा हूँ यहाँ पे ए, और एक ऑब्जेक्ट वेरिएबल का नेम ले लीजिए, तो मैं ले ले रहा हूँ ओबीजे। क्लास ए का ऑब्जेक्ट बन चुका है। अब इस ऑब्जेक्ट से क्या करेंगे, हम अपने मेंबर फंक्शन ट्रिबो को कॉल करेंगे। तो मैंने लिखा ओबीजे डॉट ट्रिबो। जैसे ही हमने हमारे मेंबर फंक्शन को कॉल करा, हमारा ट्रिबो नाम का मेंबर फंक्शन एग्जीक्यूट होगा और हमें नंबर ऑफ टर्म इनपुट करना होगा और इनपुट किए गए नंबर के अकॉर्डिंग Tribonacci Series प्रिंट हो जाएगी। तो कुछ गेट सी एच फंक्शन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, स्क्रीन होल्डिंग के लिए टर्बो सी में हम इसे लिखते हैं, और C L R S C R function भी मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ ताकि जो कंसोल है वो क्लियर रहे। ये दोनों प्री डिफाइंड फंक्शन है, conio dot H header file में पहले से ही डिफाइंड है। कोड को सेव करते हैं और रन कराते हैं। तो आप देख सकते हैं कोड सक्सेसफुली रन हो चुका है। तो यहाँ पे हमें नंबर ऑफ टर्म इनपुट करने बोल रहा है, तो मैं इनपुट कर देता हूँ सिक्स। तो आप देखिए जैसे ही मैंने नंबर ऑफ टर्म सिक्स इनपुट करा, सीरीज प्रिंट हो चुकी है। वही सीरीज प्रिंट हुई है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया था। तो मैं इसे ड्राई रन भी करूंगा कि ये काम कैसे कर रहा है। उससे पहले हम एक और रिजल्ट इनपुट करा देते हैं रन करा के। तो मैं अभी इनपुट कर रहा हूँ टेन। तो अभी देखिए टेन के लिए क्या सीरीज प्रिंट हुआ है, ज़ीरो से लेकर वन ट्वेंटी फाइव के बीच टेन नंबर्स हैं। और ये कैसे प्रिंट हो रहे हैं, आप लास्ट के थ्री नंबर्स को ऐड करते जाइए, आपकी सीरीज प्रिंट होती रहेगी। अब हम इसी सीरीज को ये काम कैसे कर रहा है उसे ड्राई रन करते हैं। तो ड्राई रन के लिए मैं अपने कॉपी में जा रहा हूँ, वहाँ पे मैं आपको बेटर ड्राई रन करके समझा पाऊंगा। सबसे पहले मैंने एन में एक वैल्यू इनपुट करा नंबर ऑफ टर्म के लिए फाइव। अब हम तीन वेरिएबल लिए हैं ए बी सी, तीनों में हमने वैल्यू सेट करा है ज़ीरो वन टू। इनकी वैल्यू को मैं लिख लेता हूँ ज़ीरो वन टू। Tribonacci series को प्रिंट करने के लिए ये तीन नंबर्स होते हैं बिगिनिंग के नंबर। अब आप लास्ट थ्री नंबर्स को ऐड करते जाएंगे तो आगे की सीरीज प्रिंट होगी। तो आगे ड्राई रन करते हैं। प्रोग्राम में आगे मैंने for loop use करा है, तो आई की वैल्यू स्टार्ट हो रही है वन से, तो यहाँ पे आई का करंट वैल्यू है वन। कंडीशन देखिए, क्या one less than equal five है, कंडीशन ट्रू। तो अब हम लूप के अंदर आएंगे और ए को प्रिंट करेंगे। तो ए का वैल्यू क्या है, अभी ज़ीरो है, तो अभी ज़ीरो प्रिंट हो जाएगा। इसीलिए हमने बिगिनिंग में ही ए में ज़ीरो सेट कर दिया था ताकि हमें ज़ीरो प्रिंट में मिले।
अब हम ए बी सी तीनों की वैल्यू को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ए का वैल्यू है ज़ीरो, बी का वन और सी का टू, तो ऐड करेंगे तो थ्री होगा। यहाँ पे डी में क्या स्टोर हो जाएगा, डी का वैल्यू हो जाएगा यहाँ पे थ्री। उसके बाद बी का जो वैल्यू है उसे हमें स्टोर कराना है ए में। तो आप देख सकते हैं बी का वैल्यू वन है तो हम इसे ए में स्टोर करा देंगे तो ए का करंट वैल्यू अभी क्या हो जाएगा, वन। सी का जो वैल्यू है उसे हमें बी में स्टोर कराना है तो बी का वैल्यू हो जाएगा टू, यहाँ पे बी इक्वल टू टू हो गया। और डी, डी का जो वैल्यू है हमारा थ्री, उसे हमें किसमें स्टोर कराना है, सी में। यहाँ पे सी का वैल्यू क्या हो गया, थ्री। फिर से हम लूप में कंडीशन देखेंगे, आई का वैल्यू इंक्रीज हुआ, अभी आई प्लस प्लस पहले ही हो गया था। तो अब कंडीशन देखिए आप, two less than equal five, condition true. फिर हम ए को प्रिंट करेंगे तो ए का करंट वैल्यू क्या है अभी, वन है, तो अभी क्या प्रिंट होगा, वन प्रिंट होगा। उसके बाद ए बी सी तीनों को ऐड करिए तो ए का वैल्यू है वन, बी का वैल्यू है टू और सी का वैल्यू है थ्री। इन तीनों को जब हम ऐड करेंगे तो हो जाएगा हमारा सिक्स। यहाँ पे डी में क्या आ गया, सिक्स आ गया। उसके बाद बी की वैल्यू को ए में स्टोर कराएंगे तो बी का वैल्यू टू है तो ए में क्या आ गया, टू आ गया। सी के वैल्यू को बी में स्टोर कराएंगे तो सी का करंट वैल्यू थ्री है तो बी में आ गया थ्री। डी का करंट वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो अभी सी में क्या आ गया, सिक्स आ गया, तो यहाँ पे सी का वैल्यू हो गया सिक्स। फिर से हम लूप में कंडीशन देखेंगे तो अभी आई का वैल्यू इंक्रीज होके क्या हो गया, थ्री। अब हम कंडीशन चेक करेंगे क्या three less than equal five है, कंडीशन ट्रू। फिर से हम लूप बॉडी के अंदर आएंगे और यहाँ पे हम ए को प्रिंट कराएंगे। अभी ए का करंट वैल्यू क्या है, अभी ए का करंट वैल्यू है टू, यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, टू प्रिंट होगा। उसके बाद ए बी सी को आप ऐड करिए तो ए का वैल्यू है टू, बी का वैल्यू है थ्री और सी का वैल्यू है सिक्स, तो ये हो गया इलेवन। तो डी का अभी करंट वैल्यू क्या स्टोर हुआ, इलेवन। उसके बाद बी का जो वैल्यू है उसे हमें ए में स्टोर कराना है तो बी का वैल्यू थ्री था तो ए में आ गया थ्री। सी का वैल्यू अभी क्या है, सिक्स है, तो बी में क्या आ गया, सिक्स आ गया। और डी का भी वैल्यू क्या है, इलेवन है, तो अभी सी में क्या आ गया, इलेवन आ गया। फिर से हम लूप में कंडीशन देखेंगे, आई का वैल्यू अभी इंक्रीज हुआ तो हो गया फोर। कंडीशन देखिए क्या, four less than equal five है, कंडीशन ट्रू। यहाँ पे फिर से हम ए को प्रिंट करेंगे तो अभी ए का वैल्यू क्या है, थ्री है, तो अभी क्या प्रिंट होगा, थ्री प्रिंट होगा। उसके बाद ए बी सी को आप ऐड करिए तो ए का वैल्यू है थ्री, बी का है सिक्स और सी का है इलेवन, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। तो अभी डी में क्या आ गया, ट्वेंटी आ गया। उसके बाद बी का जो वैल्यू सिक्स है उसे हमने ए में स्टोर कराया तो ए का वैल्यू हो गया सिक्स। सी का वैल्यू हमारा इलेवन था तो अभी क्या आ गया हमारा बी में इलेवन, तो यहाँ पे बी में चला गया इलेवन। और डी का वैल्यू क्या है, ट्वेंटी है, तो अभी सी का करंट वैल्यू क्या हो गया, ट्वेंटी।
फिर से आई का वैल्यू इंक्रीज करा तो अभी आई का वैल्यू क्या हो गया, फाइव हो गया। यहाँ पे कंडीशन चेक करिए, क्या five less than equal five, condition true. तो अब हम ए को प्रिंट कराएंगे तो ए का वैल्यू क्या है अभी सिक्स है, तो अभी क्या प्रिंट होगा, सिक्स प्रिंट होगा। उसके बाद हम a plus B plus C करेंगे तो तीनों को जब आप ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थर्टी सेवन। तो अभी डी का करंट वैल्यू क्या हो गया, थर्टी सेवन। उसके बाद बी का जो वैल्यू है उसे ए में स्टोर कराएंगे तो ए में आ जाएगा इलेवन। सी का जो वैल्यू है ट्वेंटी उसे हम बी में डालेंगे तो बी का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी और डी का करंट वैल्यू थर्टी सेवन सी में आ जाएगा, तो अभी सी का वैल्यू हो गया थर्टी सेवन। फिर से लूप में कंडीशन चेक करेंगे, आई का वैल्यू अभी इंक्रीज होके क्या हो गया, सिक्स। क्या six less than equal five है, कंडीशन फॉल्स हो गया हमारा। तो आप देख सकते हैं अब हम लूप के बाहर चले जाएंगे तो यहाँ पे हमने क्या प्रिंट कराया, नंबर ऑफ टर्म मैंने इनपुट करा था फाइव और देखिए नंबर ऑफ टर्म फाइव के लिए क्या सीरीज प्रिंट हुई है, zero one two three six. तो ये काम कैसे कर रहा है, सबसे पहले आप शुरुआत के तीन नंबर्स को लिखिए जो मैंने बिगिनिंग में ही लिखा था। उसके बाद आप इन तीनों को ऐड करिए तो क्या हो जा रहा, थ्री हो जा रहा। तो अभी थ्री हमने लिखा। उसके बाद आप लास्ट थ्री नंबर्स को ऐड करिए, वन टू और थ्री को, तो क्या हो गया सिक्स। तो इसी तरह से आप लास्ट के थ्री नंबर्स को ऐड करते रहेंगे तो Tribonacci Series प्रिंट होगी। तो अगर आपको हमारा ड्राई रन अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए।